हेलो मेरे लविंग वंस, उम्मीद करता हूँ कि आप सब बढ़िया होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। जो मेरे सब्सक्राइबर हैं क्लास टेंथ के, मैं उनके लिए भी कोई भी एक्सपेक्ट नहीं छोड़ने वाला। मैं NCERT Exemplar सारा सॉल्व करवाने वाला हूं आपको इस वीडियो में, क्योंकि ज़्यादातर आपके एमसीक्यू जो होते हैं वो NCERT Exemplar से ही आते हैं, कहीं और से बेटा नहीं आते। तो परेशान मत होना कि ये भी पढ़ लें, ये भी पढ़ लें। NCERT Exemplar अगर आपने अच्छे से तैयार कर लिया, प्रिपेयर कर लिया, तो आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि पेपर में आपको ये एमसीक्यू कैसे अटेम्प्ट करना है। वो बस थोड़ा सा इधर से उधर करते हैं, बाकी NCERT Exemplar ही रहता है। ओके, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। Yes students, multiple choice question जो एमसीक्यू अपने होते हैं, पहला क्वेश्चन देख लीजिए। Which of the following is not a physical change. इसमें से कौन सा फिजिकल चेंज नहीं है? Boiling of water to give water vapour, physical change की बात करी कि जो नहीं है। Melting of ice to give water, dissolution of salt in a water, combination combustion of liquid petroleum gas. यही वाला जो है आपका ऑप्शन सही है बेटा, क्योंकि combustion जब भी होगा, आपका एलपीजी जब भी जलेगी तो उसको ऑक्सीजन की जरूरत होगी, and this is the pure chemical reaction. Okay, which of the following reaction is an example of, जो नीचे दिया गया रिएक्शन है वो किसका एग्जांपल है? N H three plus five O two gives out four N O plus six H two O. It's a displacement reaction, it's a combination reaction, it's a redox reaction और इट्स अ न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। तो इसमें देख लीजिए कि पहला, सबसे पहले क्या हो रहा है, it's a displacement reaction is also there, ठीक है, ये डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, और दूसरा आपका है ये रिडॉक्स रिएक्शन भी है। तो याद रखिए, तो सी आपका ए और पहला और तीसरा देखिए कहाँ पे है, तो ये रहा आपका C option. Okay, question number third, which of the following statement is about a given reaction are correct. इसमें से कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है? Three F E plus four H two O gives out F E two O three plus H two, ये रिएक्शन हुई है आपकी, ठीक है, आयरन का रिएक्शन करवाया गया है वाटर के साथ में और आपका आयरन ऑक्साइड बन गया है, ठीक है। इसमें से कौन सा रिएक्शन सही है या कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है? करेक्ट इनकरेक्ट पे तुरंत टिक कर लीजिएगा वहां पे कि हमसे क्या पूछा गया, करेक्ट पूछा गया, इनकरेक्ट पूछा गया या नॉट लगा हुआ होगा वहां पे। पहला देख लीजिए, iron metal is getting oxidised, water is getting reduced, water is acting as a reducing agent, water is acting as a oxidising agent. जो ऑक्सीजन देता है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। तो ये तो सही है कि iron, iron metal is getting oxidised, बात सही है, ठीक है। मैं वाटर इज गेटिंग रिड्यूस्ड, ये भी बात सही है, ठीक है। And water is act as a reducing और ऑक्सीडाइजिंग, तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम कर रहा है। तो पहला, दूसरा और तीसरा कहाँ पे है? पहला, दूसरा और सॉरी चौथा कहाँ पे है? तो ये ऑप्शन सी आपका करेक्ट है बिल्कुल से।
क्वेश्चन नंबर 4 है आपका, which of the following are exothermic process. इसमें कौन सी एक्सोथर्मिक प्रोसेस है हमारी, ठीक है, एक्सोथर्मिक जिसमें हीट निकलती है। Reaction of water with the quick lime होती है, डिसोल्यूशन ऑफ एन एसिड होता है, एवोपरेशन ऑफ वाटर ये एंडोथर्मिक हो गया, सब्लिमेशन ऑफ कैंपर ये भी आपका एंडोथर्मिक हो गया। तो ये दोनों हटा दीजिए यहाँ पर से, ठीक है। तो पहला और दूसरा कहाँ पे दिया गया है, पहला और दूसरा आपका कहाँ पे है, ए ये रहा। क्वेश्चन नंबर 5 है बेटा, देख लीजिए ध्यान से, लॉन्ग है थोड़ा सा, बड़ा सा है। 3 beakers labelled as A B and C each containing 25 M L of water were taken. सब में 25 एम एल पानी लिया गया है, स्मॉल अमाउंट ऑफ NaOH उसमें डाला गया है, फिर एनहाइड्रस कॉपर सल्फेट डाला गया है, फिर आपका NaCl डाला गया है। Were added to the beakers A B C respectively. It was observed that there was an increase in the temperature of the solution contained in a beaker A and B, whereas the, in the case of C, the temperature of the solution falls. Which of the following statement is or are correct है? अब देखिए यहाँ पे करेक्ट है तो आपने तुरंत उसके नीचे अंडरलाइन कर लीजिएगा। इसमें से कौन सा रिएक्शन जो होगा आपका सही होगा। Beaker A and B exothermic process has occurred, क्योंकि वो गर्म हुए हैं अगर डालने पर तो जाहिर सी बात है वो ये ऑप्शन सही हुआ जा करके, ठीक है। और in a beaker A B C endothermic process नहीं हो सकती, बीकर सी एक्सोथर्मिक प्रोसेस नहीं है, beaker C is endothermic process has occurred. तो पहला और आपका चौथा वाला ऑप्शन सही है। कहाँ है आपका, पांचवें का सी रहा। A dilute ferrous sulfate solution was gradually added to the beaker containing acidified potassium permanganate, ठीक है, KMnO4 जो होता है हमारा, द लाइट पर्पल कलर जो होता है अब सॉल्यूशन फेड्स, धीरे धीरे कम हो जाता है एंड फाइनली डिसअपियर, गायब हो जाएगा। Which of the following is the correct explanation for the observation? इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। इससे पहले वाला जो क्वेश्चन था वो भी कंपिटेंसी बेस्ड था और ये भी कंपिटेंसी बेस्ड है, है ना। वो पेपर उठा करके देख लीजिए, आप बात नहीं मानते 2023 का देखिए क्वेश्चन किस तरीके से अच्छे तरीके से पूछे उन्होंने। KMnO4 जो होता है वो आपका एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ठीक है, and it oxidizes FeSO4. FeSO4 act as a oxidizing agent and oxidizes KMnO4, ये तो गलत बात है। The color disappear due to dilution, no reaction involved, ये गलत हो गया, ठीक है। KMnO4 is unstable, ये भी गलत हो गया। तो सबसे बेहतर आपका ऑप्शन दिया गया है KMnO4 और acidified K2Cr2O7, ये दोनों के दोनों आपके क्या होते हैं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं। तो ऑप्शन आपका A is correct. Question number 7 है बेटा, which of the following are double displacement reaction. इसमें से कौन सा double displacement reaction है, ठीक है। Pb plus CuCl2, PbCl2 plus Cu, ये तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, double displacement पूछा ना, ये तो डिस्प्लेसमेंट हो गया आपका। Na2SO4, BaCl2, BaSO4 plus 2NaCl, C U plus O two ये तो नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता। बी यानी सेकेंड रिएक्शन जो है यही आपका double displacement है। double displacement इसलिए क्योंकि ना तो ये साल्ट है ना ये साल्ट है। मुझे इसलिए पता है क्योंकि बच्चों ने यहाँ पे बड़ा गलती करी थी, सेम क्वेश्चन पूछा गया था और उन्होंने दोनों के दोनों पिक कर लिए थे, ठीक है। ये गलती हुई थी, ज्यादातर बच्चों से हुई थी, सबसे नहीं हुई थी लेकिन हुई थी। क्यों? क्योंकि उन्होंने ऊपर वाले देख लिए एकदम से, ठीक है। तो आपको ये ध्यान देना कि दोनों तरफ साल्ट होना चाहिए बेटा, तभी double displacement reaction आपका मोस्टली होता है। ओके, तो that's the correct option. Question number 8 है आपका, which of the following statement is are true, exposure of silver chloride to sunlight for the long duration turns grey due to. जो आप सिल्वर क्लोराइड होता है, ये रिएक्शन बहुत पूछी जाती है, ठीक है। जब आप उसको धूप में रख देंगे तो जाहिर सी बात उसमें से क्लोरीन जो होती है वो निकल जाती है और सिर्फ सिल्वर बचता है। इसको बोलते हैं फोटो decomposition, ठीक है। The formation of silver by the decomposition of silver chloride, sublimation तो नहीं हो रहा है यहाँ पे, decomposition ठीक है ऑफ क्लोरीन गैस तो नहीं हो रहा, ऑक्सीडेशन ऑफ सिल्वर नहीं हो रहा। तो देख लीजिए पहला वाला ऑप्शन सही है आपका, फर्स्ट ओनली ये वाला ऑप्शन सही है कि सिल्वर क्लोराइड decomposition reaction है, फोटो decomposition है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 9 है आपका, सॉलिड कैल्शियम ऑक्साइड को लिया गया और reacts vigorously with the water. जब भी आप कैल्शियम ऑक्साइड को पानी में डालेंगे तो बहुत तेजी से रिएक्शन होता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है, accompanied by the liberation of heat, ठीक है। The process is called the slaked lime. The calcium hydroxide dissolved in water form its solution called the lime water, ठीक है। Which of the following observations, जितनी भी ऑब्जर्वेशन है, is or are true about the slaked lime and the solution formed, इसमें से कौन सी ऑब्जर्वेशन जो है वो आपकी सही है, ठीक है। देख लीजिए, it is an exo endothermic reaction, तो सवाल ही पैदा नहीं होता है। It is an exothermic reaction सही है। The pH of the resulting solution will be more than the 7, क्योंकि वो बना है बेस CaOH का होल ट्वाइस बना है ना, ठीक है, स्लेक्ड लाइम जो बना है तो आपकी, और पीएच तो गलत हो गया नीचे वाला, ओके, तो ये ऑप्शन बना जा करके आपका सेकंड एंड थर्ड ऐसे ही आने वाले हैं, कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं, ऐसे ही क्वेश्चन होंगे सेम। क्वेश्चन नंबर 10 है आपका, barium chloride on reacting with the ammonium sulphate, okay, barium sulphate ammonium chloride, ठीक है, which of the following correctly represent the type of reaction involved, इसमें से कौन सा रिएक्शन जो है वो आपका करेक्टली इन्वॉल्व है, इट्स अ displacement reaction, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट तो नहीं क्योंकि हमने अभी क्या बताया आपको दोनों चीजें साल्ट हैं, यहाँ पे देखिए बेरियम क्लोराइड और अमोनियम सल्फेट दोनों साल्ट हो गए, तो डिस्प्लेसमेंट तो हो नहीं गया, इसको हटा दीजिए। प्रेसिपिटेशन रिएक्शन कॉम्बिनेशन तो है नहीं, double displacement तो सेकंड एंड फोर्थ वाला ऑप्शन जहां देख लीजिए, second and fourth, second and fourth, second and fourth, ये रहा आपका दसवें का डी।
Electrolysis of water is a decomposition reaction होता है and the mole ratio of hydrogen and oxygen gases liberated during the electrolysis of water is one is to one होता है, टू इज टू वन होता है, फोर इज टू वन होता है, वन इज टू टू होता है। तो जाहिर सी बात हमें पता है टू इज टू वन होता है क्योंकि एच टू ओ होता है वहां पे। क्वेश्चन नंबर 12 है आपका, which of the following is या आर एंडोथर्मिक प्रोसेस है, जिसमें एनर्जी दी जा रही है, एंडोथर्मिक प्रोसेस है। Okay, dilution of sulphuric acid, ये एक्सोथर्मिक होता है। सब्लिमेशन ऑफ ड्राई आइस, इसमें एनर्जी दी जा रही है, ठीक है। Condensation of water vapours, evaporation of water, ठीक है। तो देख लीजिए आप अपना पहला कि सब्लिमेशन ऑफ ड्राई आइस, ये आपका एंडोथर्मिक प्रोसेस हो गया। दूसरा एवापोरेशन ऑफ वाटर जो होता है, इसमें भी एवापोरेट हो रहा है तो एनर्जी जाहिर सी बात वो सराउंड से ले रहा है, तो जिसमें भी एनर्जी दी जाएगी या कोई चीज एनर्जी गेन करती है सराउंड, सराउंडिंग से, तो दैट्स एंडोथर्मिक प्रोसेस, सिंपल है। तो ऑप्शन डी बैठा जा करके। क्वेश्चन नंबर 13 है हमारा, in the double displacement reaction between the aqueous potassium iodide है और एक्वस, अ, लेड नाइट्रेट है, okay, yellow precipitate of lead iodide बनता है। ये बहुत पूछते हैं कि किसका प्रेसिपिटेट बना है, लेड आयोडाइड का बन जाएगा आपका, याद रखिएगा ये वाले पॉइंट को, lead iodide. While the performing the activity, if lead nitrate हमारे पास में नहीं है, which of the following can be used in place of lead nitrate की जगह पे क्या यूज हो सकता है? अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, इस पे टिक कर लीजिए आप जरा, ठीक है। लेड सल्फेट इंसॉल्युबल है तो बेकारी बात हो गई। लेड एसीटेट, अमोनियम नाइट्रेट, ठीक है, और अमो-, अ, पोटेशियम सल्फेट, इसमें से क्या चीज यूज हो सकता है? तो हमारे पास में ऊपर क्या चीज है, सबसे पहले देखिए पोटेशियम आयोडाइड है, पोटेशियम है तो पोटेशियम को तो हटा ही दीजिए, ये कैसे रिएक्शन होगा। अमोनियम नाइट्रेट रिएक्शन देगा नहीं जल्दी, और आपके पास एक ऑप्शन बचता तो लेड एसीटेट आप यूज करेंगे। क्वेश्चन नंबर 14 है हमारा, which of the following gases can be used for the storage of fresh sample of an oil for a long time. इसमें से कौन सी गैसेस को यूज किया जाता है, ठीक है, फॉर अ लॉन्ग टाइम। जाहिर सी बात ऐसी गैस को यूज किया जाएगा जो आपके रिएक्टिव होगी नहीं, तो ढूंढ लो। कार्बन मोनोऑक्साइड तो जहर होता है हमारे लिए, ना ऑक्सीजन में वो चीज, ऑक्सीजन तो सबसे बड़ी खतरनाक होती है, अगर कोई चीज में स्टोर करना तो ऑक्सीडेशन कर देगी। नाइट्रोजन हो सकती है, ऑक्सीजन भी लगी है। कार्बन डाइऑक्साइड या हीलियम, सी ओ टू यूज नहीं होती, तो दो गैसेज आपके पास हैं, हीलियम और नाइट्रोजन, ये दोनों यूज होती हैं आपकी।
क्वेश्चन नंबर 15 है आपका, in the following reaction use for the preparation of oxygen gas in the lab. ठीक है, ये क्वेश्चन आया था, ये क्वेश्चन आया था, इसको नोट कर लीजिए, कई बार आया था और कई लोगों ने इसको पूछा था कि ये हो क्या रहा है, कहाँ से क्वेश्चन पिकअप कर लिया, क्योंकि रिएक्शन कहीं आपके पेपर बुक में नहीं है लेकिन ये एग्जाम्पलर में है। ओके, टू के सी एल ओ थ्री बनाया गया है आपका, ठीक है, सॉलिड स्टेट में है वो, हीट दी गई है और कैटालिस्ट की मौजूदगी में के सी एल बना और आपकी ऑक्सीजन गैस लाइब्रेट हुई। ऑक्सीजन गैस बनाने का तरीका है। Which of the following is और are true correct about the reaction, इसमें से कौन सा रिएक्शन जो होगा वो सही है आपका। It is a decomposition reaction and endothermic in nature, जाहिर सी बात है, बात सही है। It is a combination reaction, हटा दीजिए। It is a decomposition reaction and accompanied by the release of heat, heat कहाँ निकल रही, तो गलत हो गया। इट इज अ फोटोकेमिकल, हम फोटोकेमिकल नहीं दे रहे, यहाँ पे हीट दे रहे हैं, तो ये भी ऑप्शन गलत हो गया आपका। ये बच रहा है आपका सही, decomposition है और एंडोथर्मिक इन नेचर। मैंने बोला ना जिसमें हीट दी जाएगी वो आपके एंडोथर्मिक हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 16 है आपका, which of the following processes involve in chemical reaction, इसमें से कौन सी प्रोसेसेस इन्वॉल्व हैं chemical reaction जिसमें हो रहा है। Storing of oxygen gas under the pressure is a in a gas cylinder, ये chemical reaction है क्या? नहीं है। Liquefaction of air, keeping a petrol in a china dish in the open, heating a copper wire in the presence of air at high temperature के ऊपर, ठीक है, तो जाहिर सी बात ये आपका chemical reaction हुआ, कॉपर वायर को आप ठीक है जला रहे हैं, कॉपर ऑक्साइड बन जाएगा। In which of the following, question number 17, in which of the following chemical reaction या equation the abbreviation represent the correct states of the reactant and product. Important question, बहुत अच्छा क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा। Involve in the reaction and the temperature, ध्यान दीजिएगा इस क्वेश्चन के ऊपर, बड़ा गलती होगी, सबसे हो जाएगी। Two H two plus O two liquid liquid, oxygen liquid की मौजूदगी में नहीं होगी, गैस होगी ना, ये भी गैस ये भी गैस, इसको हटा दीजिए। हाइड्रो-, हाइड्रोजन आपकी गैस है, ऑक्सीजन आपकी लिक्विड है, गलत हो गया। हाइड्रोजन आपकी गैस है, ऑक्सीजन आपकी गैस है, ठीक है, लेकिन एच टू ओ जो बना, ठीक है, लिक्विड स्टेट में बना। ज्यादातर गलती यहीं पे हो जाएगी, नहीं ऐसा नहीं होता। जब भी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन आपकी रिएक्शन देती है, ठीक है, तो हमेशा वाटर जब बनता है लिक्विड फॉर्म में नहीं होता, that is the gaseous form में होता है, इसको याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 18 है अपना, which of the following are the combination reaction, इसमें से कौन से आपके कॉम्बिनेशन रिएक्शन हैं। कॉम्बिनेशन मतलब जिसमें दो चीजें मिलकर के एक चीज बनाए। ये तो हीट दी गई तो इसको हटा दीजिए आप, decomposition है ये। M G O plus H two O, हाँ एक चीज बनी है, ये है। Four A L plus three O two, हाँ ये भी है, ठीक है। जेड एन, ये तो डबल डिस-, ये आपका डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, तो आपका देख लीजिए दूसरा और तीसरा कहाँ पे दिया गया है, दूसरा और तीसरा आपका ये दिया गया है, देयर वी गो।
ये आपके एमसीक्यू हो गए आपके केमिकल इक्वेशन एंड रिएक्शन वाले चैप्टर के। तो जल्द से जल्द सारे के सारे आप लोग याद कर लीजिएगा, इनको अच्छी तरीके से मेमोराइज करके जाइएगा, इंशाल्लाह यहीं से क्वेश्चन पेपर आएगा। ठीक है, दुआ तो मेरी यही है कि आप लोग सारे क्वेश्चन जितने पढ़ के जाएं सारे कर लें जा करके। Okay, take care, good bye, अपना ख्याल रखिएगा।